तो दोस्तो RBSC Board अजमेर के दवरा आज यानि दो जोन दो हजार तेइसको धोपर एक बजे के लगबग कखसा दसवी का रिजेल्ट हो जारी कर दिये तो ऐसे में इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे टोपर इस्टुडेंट के बारे में जानकारी देने वाला हूं जिन्होंने पूरे राजिस्थान को टोप किये और इसी के साथ साथ All Our राजिस्थान के रिजेल्ट का सोट में एनलाइटिक्स या विसलेशन करके भी आपको बताऊंगा इसलिए जो वीडियो है वो आपके लिए खास हो सकती है क्योंकि कुछ ऐसी जानकारीय भी होती है जो नए चाहते होई भी हमें जान लेना चाहिए नमस्कार साथियों मैं हूँ आपका अपना साथी राजगूर जी और आप देख रहे हैं राज स्कूल हैल्प यूटूब चैनल तो दोस्तो जैसा है कि आप सबको पता है कि आज कक्षा दस्वी का रिजेल्ट है वो जारी हो गया है और इस रिजेल्ट की सबसे बड़ी खास बात यह है कि यहाँ पे देखिए अब देखिए अपने आप में और अपने इस्कूल में टोफ होना ये बड़ी बात है, अपने ब्लोक और अपने डिस्टिक में टोफ होना ये और बड़ी बात है, लेकिन विया इसी के साथ साथ अपने स्टेट में टोफ होना ये सबसे बड़ी बात है, अब देखिए जो टो तोपर सबद है भिया अपने आप में है निराला लेकिन भिया टोपर बढ़ना इतना आसान नहीं है टोपर बढ़ने के लिए दम की आवसेक्ता होती है तो चलिए अब मैं आपको उन तीन टोपर के बारे में बताता हूं जिन्होंने पूरे राजिस्थान को टोप किये इन मे चत्रुवेदी ने सेंट फ्रांसिस सेल सेकेंडरी स्कूल कांच रोली हिंडोन करोली में इन्होंने पढ़ाई किये इसी के साथ दूसरे जो टोपर इस्टूडेंट है इनका नाम है दिक्षा चोदरी और दिक्षा चोदरी ने 99.00% अंक हासिल किये हैं और दिक्षा चोदरी ने सरस्वती बाल विद्या मंदिर सीनियर सेकेंडरी स्कूल बलवंत पुरा नवलगड जूजनों से इन्होंने पढ़ाई किये हैं जो की मेरे जिले से और इसी के सासा तीसरे जो टोप स्टूडेंट है उनका नाम है गोरांगी यादव और गोरांगी यादव ने भी 99.00% अंक हासिल किये हैं और गोरांगी यादव ने किरण बाल भारती सीनियर सेकेंडरी स्कूल गोविन पुरा कालवाडा रोड जेपुर में इन्होंने पढ़ाई किये तो अब याद सबसे पहले इन टोप तीनों ही स्टूडेंट को इस राजगुर जी की तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई और हार्दिक सुबकामने राजगुर जी इस वर से ये कामना करता है कि आप इसी तरह से वो आगे भढ़ते जाएगा और इसी के साथ साथ ये जो तीनों स्कूल हैं जिन्होंने टोपर्स दी हैं इन स्कूल के डायरेक्टरम हो दे और सभी स्ट आपको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई और आप सब के लिए दिल से धन्यवाद क्योंकि आपने बहुत बड़ी अच्छी महनत की है और या इस बार आपने राजिस्थान को है वो टोप कर दिया है अब दोस्तों ये तो हैं वो तीन टोपर स्टूडेंट लेकिन वीडियो में आगे वनने से पहले एक जानकारी मां आपको देना चाहूँगा देखिए इस वीडियो को जादा से जादा अपने दोस्तों में शेर कीजेगा अब दोस्तों आपको यहां पर पता है कि देखिए राजिस्थान शरकार के दोरा या फिर आर्बेसी बोर्ड के दोरा जो टोप स्टूडेंट रहते हैं उनको कई तरह की स्कोलर सीफ है वो दी जाती है तो साइध हो सकता है कि इन स्टूडेंट को या फिर इन गा भी इस्टूडेंट को मेरे दोरा इसकोलर सीफ के बारे में टोटल जानकारी है वो बिल्कूल फिरी ओप कोष्ट हो दी जाए कि किसी परकार से उनसे कोई सुलक है वो नहीं लिया जाएगा कोई अगर यह सोच रहा है कि राजगुर जी वो सुलक लेने के लिए ऐसा करने ब चलिए अब यहाँ पे मैं सोट में इस रिजल्ट का एनलाइटिक्स है या विसलेशन करके भी आपको बता देता हूँ कि इस बार अपने पूरे राज़िस्थान का कक्सा दसवी का रिजल्ट हो किस परकार कर रहा है तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने शुरुआत में बता है कि इस बार अपने राज़िस्थान में जो दस्वी का रिजल्ट हो बड़ा ही यहाँ पे शांदार रहा है इस बार यहाँ पे पिछले साल की तुलना में यहाँ पे तक्रिबन 7.9 परसेंट जो रिजल्ट हो यहाँ पे अधिक रहा। और विया इस बार भी यहाँ प 0.49% यहां पर रहा और यहां पर देखिए बालिकाओं का जो परसेंट रहा है इसमें 91.30% रहा है और इसके साथ साथ यहां पर जो लड़कों का या जो बोईज बोलते हैं यह इनका जो परसेंट रहा है वो 89.78% यहां पर रहा है और विया जो लड़के न है फिर से इस साल है यहाँ पे डाउन अवर है गई चलिए अब मैं यहाँ पे आपको यहाँ पे टोप जिलों की जानकारी है वो देता हूँ कि इस बार कौन सा जिला है वो टोप रहे और भिया इस बार मेरे जूजनो जिले ने पूरे राजिस्थान में भिया बाजी मार दी है और पूरे राजि जिले के लिए टोप आने के लिए इस वीडियो के लिए एक लाइक है वो जरूर बनता है अब इसका मतलब यह नहीं है कि केवल जूजन वाले इस वीडियो के लाइक करेंगे दूसरे जिले वाले साती है वो भी जरूर है वो लाइक कीजेगा और अपने राई है वो जरूर द तो देखिए शिक्षा की नगरी कही जाने वाला जो जिला है यानि कोटा जिला है पिछड गया पिछड गया ना टोप 10 में आया है ना किसी में आया विया सबसे पीछे रह गया है और या कोटा का यहां पे ओल आवर रिजेल्ट की बात करें तो यह 79.48 परसेंट रहा है यानि 80% को भी है वो पार नहीं कर पाया अब यह क्या हो गया विया शिक्षा की नगरी कहे जाने वाला कोटा जिला है वो कैसे पिछड गया अब आपको अंदाजा है वो लग गया हो गया क्योंकि विया वो शिक्षा की नगरी नहीं रही है अब तो वो पैसों की नगरी हो गयी है जिसके बारे में आप अच्छी तरह से जानते हैं खैर कोई बात नहीं ये कलग मुदा बनता है लेकिन यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे देखी विया कोटा है वो सबसे यहाँ पे पिछड गया तो यह सोट में अनलाइटिक्स था और इस बार बालिकाओंने बहुत अच्छी भीनत की है तो सभी बालिकाओं को है दिल से वो धन्यवाद बस इसी तरह से है आप मिनत करते जाएगा और इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ वो शेर करते जाएगा अगर वीडियो जानकार यह आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा, शेर कर दीजेगा और इसके अलावा इन तीन टोपर्स के बारे में आपको क्या कहना है, अपनी राय है, कमेंट में जरूर बताएगा तो मिलते हैं फ्रेंट्स अगे लिए एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिन, जय भारत